इस कार्यकरम को रोख कर हम आपके लिए लाए हैं Carress the Cowardly Dog Show जिसे सताला है Carress the Cowardly Dog पर मैंने वीडियो बनाया था कि कैसे वो हमारे बच्पन का सबसे डार्क कार्टून था पर वो डार्क बस इसलिए नहीं था क्योंकि उसमें डरावने मॉंस्टर थे होरर एलिमेंट्स थे पर असल में वो अभी भी डार्क लगेगा क्योंकि उसमें हमारी लाइफ और हमारी सोसाइटी में जो कांड होते हैं उन पर इंडायरेक्टली उंगली उठाई गई थी और पिर इसके इमोशन्स, मोरल्स और भी बहुत कुछ था जो इसे सबसे यूनीक और बेस्ट बनाते हैं पर आज हम बात करेंगे इसके फाइनल एपिसोड की जो इसके सबसे बेस्ट एपिसोड में से एक भी है और इसे स्पेशल वो बनाता जो एपिसोड इसके जस्ट पहले आया था जिसमें करेज एक टेबल पे बैठा खो गया था उस पे किसी चीज का असर नहीं हो रहा था क्योंकि वो अपने दुख भरे पास्ट को याद कर रहा था तो ये एपिसोड करेज की डर का फाइनल चैलेंज था कि अब तक वो अपने ओनर्स की रक्षा में हर डर से लड़ चुका होता है पर अब बारी है खुद के आखरी डर को खत्म करने की और अपने नाम बहादुर पर खरे उतरने की और वो ऐसा करता भी है उस साइंटिस्ट से बदला लेकर तो अपने सारी डरों से लड़के उनको हराने की बात करे जाता है सो के फाइनल एपिसोड में जो था परफेक्ट और ये था उसका डर अपने आप से तो हेलो वैटास्टिक फैंस मेरा नाम है सत्यमिश्रा और समय को सराखो पर रखते हुए चलिए शुरू करते हैं ये एपिसोड स्टार्ट होता है जब यूस्टस करेश को गाली देता है कि वो कुछ नहीं करता निकम्मा है और हमेशा दूसरों का काम भिगालता रहता है अब करेश फिर अपनी ओनर को खाना बनाने में मदद करना चाहता है लेकिन वापस से फेल हो जाता है तो वो सोचने लगता है कि सायच जो उसके बारे में बोला गया है वो सब कुछ सही है और वो अपने दिमाग से एक स्कूल टीचर को इमेजिन करने लगता है वो सोचता है कि वो बंदी रियल है पर कोई उसे नहीं देख पा रहा था और वो स्कूल टीचर करेच को गुस्से में और एक स्ट्रिक टीचर की तरह सिखाती है कि लाइफ में perfect कैसे बना जाता है पर करेच तो fail हो जाता है और ये tension depression में बदल जाती है और धीरे धीरे बागलपन की तरह बढ़ने लगती है और तो और उसे सपने में भी एक figure दिखता है जो उसे बोलता है कि वो perfect नहीं है पर तभी वो एक मशली को imagine करता है जो उसे बताती है कि कोई भी चीज perfect नहीं होती और करेच फाइनली राहत की सांस लेता है और करेच का आखरी डर भी यहीं खत्म हो जाता है और मेरे वेपटास्टिक्स यही डर हम सब के अंदर भी होता है और इस सो से हम वो सीख सकते हैं कि perfection जैसा कुछ नहीं होता क्योंकि सब imperfect होते हैं इसलिए सब unique होते हैं हम courage की तरह perfect बनने की try तो कर सकते हैं rules को follow करना एक ही line में बंदे रहना पर courage की ही तरह वो हमें ठका देगा और depression की ओर ले जाएगा और depression का अंत पागलपन से होता है courage ने सो में इतने तरह के धरों से लड़ा उसने society में रहने वाले इतने सारे monsters जो हमारी real life में भी होते हैं उनसे लड़ा चाहे वो कोई pedophile हो या फिर कोई scam करने वाला पर अंत में उसका सबसे बड़ा डर साबित हुआ उसका past का drama और खुद पे शक करना इतना कुछ करने के बाद भी उसे लगा कि वो निकम्मा है और वो perfect नहीं है और कुछी time में इस सक ने उसकी जिन्दगी को बरबाद कर दिया पर उसके अंदर के प्यार ने एक मशली के रूप में उसे बचा लिया I mean बस सोचो school important है पर school में हमें सेम चीज सबको सिखाई जाती है पर जब सबको ध्यान से देखोगे तो उस सेम question का answer सबका अलग-अलग होगा तो इसका मतलब यह नहीं कि जिसका answer same to same book जैसा है वो perfect है इसका मतलब यही है कि वो किसी और को follow कर रहा है या तो हम इस line में बंद के किसी की carbon copy बन सकते है या जैसे है बैसे रहके जो मन में आये वो करने की कोशिश करके बस ये ध्यान में रखते हुए कि हमारी वज़े से किसी को physically तो कोई नुकसान नहीं हो रहा हम अपनी unique life बिता सकते हैं जैसे courage ने किया उसने खुद को accept किया और हर शक को दूर करते हुए अपनी खुद की perfect life बनाई जहां ना आप कोई डर था ना कोई चिन था बस वो उसकी family और उनके बीच का प्यार था और इसलिए पहले के cartoons अच्छे होते थे क्योंकि indirectly ही सही लेकिन किसी genius की तरह वो असली problems को जो हर बच्चा आगे जाके जहलेगा उन problems को खुबसूरती से दिखाते थे और उनका solution भी बताते थे तो ये था करेज का final episode इसके बाद करे जाये था स्कूबी डू की नई movie में जहां पता चलता है कि ये जो monsters, aliens हमेशा करेज के पीछे पड़े थे वो सालों पहले इस जगह पर गिरे किसी powerful dark चीच की वजह से आये थे तो वो movie तुम जरूर देखना और हाँ जल्ली से अपने अपने पेवरेट करेज अपिसोड कॉमेंट कर दो और वो फिस्ट का बचन याद रखना You are perfect